नमस्कार दोस्तों, आज हम आपको एक कहानी सुनाएंगे, जिसका नाम है, हमारी माँ. तो चलिए कहानी को सुरू करते हैं, सुरू करने से पहले एक रिक्वेस्ट है आपसे, इस तरह की कहानी सुनने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए, लाइक कीजिए, और शेयर भी कीजिए. विमल बहुत परेशान रहता था, उसे समझ में नहीं आ रहा था कि वो इस परिस्थिती से कैसे निबटे, वो अपनी माँ को बहुत चाहता था, किन्तु उसकी पत्नी, और बच्चे, उसकी माँ से बहुत दूर भागते थे. क्योंकि उसकी माँ की एक आँख नहीं थी, साथ ही उसकी कमर भी 90 डिग्री अंश पर जुकी थी, वैसे वह अपना काम सब खुद कर लेती है, किन्तु, फिर भी वो उसकी पत्नी, और बच्चों के लिए हमेशा खटकती है. दादी, आप उपर के कमरे में जाओ, मेरे दोस्त आ रहे हैं, विमल के बेटे अखिल ने बड़े बेरुखी से कहा, पर बेटा, मैं तो यहां बहुत दूर बैथी हूँ, विमल की माँ ने बहुत प्यार से कहा. नहीं, आप उनके सामने मत रहो, वो मुझे चिराते हैं, अखिल ने जोर से डाटते हुए कहा, क्या हुआ अखिल क्यूं चिला रहे हो, विमल की पत्नी कामनी ने किचन से ही आवाज लगाई. देखो न मा, ये दादी यहीं ड्राइंग रूम में बैठी हैं, और मेरे दोस्त आ रहे हैं, अखिल ने शिकायत भरे लहजे में कहा, मा जी, आप उपर चली जाओ, क्यूं हम लोगों को लजवाती हो, कामनी ने बेटे का पक्ष लेते हुए कहा. बेचारी सरस्वती, चुकचाप उठकर जीने के सहारे उपर जाने लगी, कमर जुकी होने के कारण, उन्हें उपर चड़ने में बहुत परेशानी हो रही थी, किन्तु वो पूरी ताकत से उपर के एक अकेले कोने वाले कमरे में जाकर बैठ गई. विमल बाजू के कमरे से सब सुन रहा था, उसे कश्ट हो रहा था, कि उसकी मां को अपमानित होना पड़ रहा है, किन्तु वो असहाय था, अगर वो कुछ कहता है, तो पत्मी और बच्चे उसका विरोध करने लगते हैं, दूसरे उनके तर्ट भी सही लगते हैं, चुनकी वो एक प्रशासनिक अधिकारी था, उसका सामाजिक स्तर बहुत उचा था, उसकी ससुराल भी एक उच्च घराने में थी, अतहवह चुपचाप इस तरह हर दिन अपनी मां को अपमानित होते देखता रहता था, रात को विमल की पत्नी ने कहा, देखो जी, अब कुछ करो कल कलेक्ट साहब की पत्नी आई थी, मां जी अपनी देशी धुन धारा में उनसे मिली, मुझे बहुत शर्म आ रही थी, बताते हुए कि ये मेरी सास है, मैंने कह दिया कि दूर की रिष्टेदार है, इलाज कराने आई है, विमल को रोना आ गया, किन्तु फिर भी वह चुप र लेती थी, विमल बहुत उदास रहने लगा, एक तरफ परिवार और सामाजिक स्तर पर जीने की प्रतिबधता थी, तो दूसरी और मां, आखिर मां से अपने बेटे की ये हालत नहीं देखी गई, एक दिन उसने अपने बेटे से कहा, विमल बहुत दिन हो गए है, मैं अपन वाले तो हैं, और वो तुम्हारे मामा जी तो उसी गाव में रहते हैं, और फिर हम सारी व्यवस्थाय कर आएंगे न, कामनी को तो जैसे मन की मुराद मिल गई हो, हाँ बेटा, बहु सही कह रही है, सरस्वती ने लंबी सास लेते हुए कहा, विमल जानता था कि गाव में मा की देख भाल करने वाला कोई नहीं है, लेकिन अपनी पत्नी की जित के कारण, वह अपनी मा को गाव छोड़ने पर विवश हो गया, मा को गाव छोड़कर आते वक्त उसे रोना आ रहा था, तथा अपनी बेवसी पर गुस्सा भी आ रहा था, किन्तु परिवार, पत्नी, औ उसके पिता जीवित थे, तब वो भारत आये थे, और उसके बाद वो अब भारत आने वाले थे, पूरा परिवार और आसपरोज बहुत उत्साहित था, अमेरिका से विमल के डॉक्टर चाचा आ रहे थे, डॉक्टर रमेश ने जैसे ही घर में कदम रखा, सब ने मिलकर बह पार्ट लहजे में उत्तर दिया, डॉक्टर रमेश ने विमल की ओर देखा, तो विमल ने अपनी आखें जुका ली, डॉक्टर रमेश सब समझ गए, बोले, कल हम भावी से मिलने गाव चलेगे, सब लोग दूसरे दिन सभी लोग गाव के घर में पहुँचे, डेखा कि सर सरस्वती के पास गए, उनके पैर छूकर रोने लगे सरस्वती की ये हालत उनकी कल्कना से परे थी, वा बेटा विमल, तूने तो नाम उजागर कर दिया, अपनी मा की ये हालत देख कर तुझे तो शर्म भी नहीं आ रही होगी, डॉक्टर रमेश ने विमल को लगभग डा नहीं है, समाज में तुम्हें नीचा देखना पड़ता है, है ना? डॉक्टर रमेश ने कामनी की ओर विमल को देखने लगी, आज तुम जिस समाजिक स्तर पर हो, वो इन ही के संघर्षों की देन है, और बेटा विमल, तुम्हें शायद मालूम नहों की बच्पन में जब तुम वन साल के थे, तब छत से नीचे गिरने के कारण तुम्हारी एक आँख फूट गई थी, और तुम्हारी रीर की हड़ी में भी समस्या थी, तब तुम्हारी इस कुरूप मा ने अपनी एक आँख और अपना बोन मेरो तुम्हें देकर इतना सुन्दर स्वरूप दिय था, कामनी बेटा, इतने सालों तक संघर्ष करके बेटे को प्रशासनिक अधिकारी बनाने वाली इस संघर्ष शील औरत की तुम्हें लोगों ने ये दशा कर दी, तुम्हें इश्वर कभी माफ नहीं करेगा, डॉक्टर रमेश की आँखों से अश्रू जलधारा बह रही अब भावी, आप मेरे साथ अमेरिका जाएंगी, यहां इन स्वार्थी लोगों के बीच नहीं रहेंगी, डॉक्टर रमेश ने सरस्वती से कहा, विमल को तो काटो तो खून नहीं था, डॉक्टर रमेश जो उसके चाचा थे, उन्होंने जो राज बताया उसके बाद तो विमल को यही लग रहा था कि उससे ज्यादा पापी इनसान इस दुनिया में कोई और है ही नहीं, वह दोरता गया, और मा सरस्वती के कदमों से लिप्ट गया, मा मेरा अपराद अक्षम्य है, मैं जान बूझ कर चुपी साधे रहा, आपका अपमान करवाता रहा, अब सिर् सरस्वती से आँख मिलाए, सरस्वती ने कामनी की मन, स्थिती को समझ कर उसको पुछकारते हुए अपने पास बुलाया, और विमल को डाटते हुए कहा, खबरदार जो मेरी बहु को मुझ से अलग करने की कोशिश की तो, तुझे ही घर से बाहर निकाल दूंगी, कामनी और बच्चों ने सरस्वती के पैर पढ़ते हुए अपने व्यवहार पर माफी मांगी, और मा के हिदय ने सब को माफ कर दिया.